नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में आप सब सीखेंगे CRT TV में एक छोटी सी फॉल्ट जो देख सकते हैं दोस्तों, पतली पतली रिटेस्ट लाइन ऊपर फेस में आ रही है। इस फॉल्ट को जो है दोस्तों देखने में बहुत ही ख़राब लगती है। जब हमारी पिक्चर आती है दोस्तों तब जो ऊपर फेस माथे पर है दोस्तों ये पतली पतली रिटेस्ट लाइन देखने को मिलता है। उस टाइम पिक्चर जो है देखने में बहुत ही ख़राब लगती है। तो दोस्तों इस फॉल्ट को आज हम repair करेंगे। तो छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आप सबको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस फॉल्ट को repair करने के लिए हम CRT TV को हम खोलेंगे और खोलने के बाद हम देखेंगे किस जगह से ये प्रॉब्लम होता है। तो दोस्तों ये अधिकतर वर्टिकल IC की अगल बगल से कहीं PF या रेजिस्टेंस या कंडेंसर से वीक होने से ये प्रॉब्लम होती है। तो हम चेक करेंगे लाइव प्रोबेट के साथ। चलिए हम खोल के देखते हैं। तो दोस्तों टीवी की जो सर्किट बोर्ड है हम बाहर निकाल चुके हैं और छोटे छोटे जो वायर है दोस्तों सभी को हम झटका के रख चुके हैं। और सर्किट बोर्ड को हम साफ़ सुथरा करने के बाद हम इस तरह से क्लीन करके रखे हैं। अब चलिए हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम CRT board पर हम फिर से दोबारा लाइन को कनेक्ट करेंगे और मल्टीमीटर के द्वारा हम चेक करके देखेंगे वोल्टेज सप्लाई। तो चलिए हम TV पर लाइन दे चुके हैं। अब मल्टीमीटर को हम 200 की रेंज पर सेट कर लिए हैं। अब इसकी जो दोनों प्रॉप है दोस्तों, एक कहीं ग्राउंड कर देंगे और एक प्रॉप से हम वोल्टेज सप्लाई को हम कनेक्ट करके देखेंगे। तो 110 की सप्लाई हम चेक करेंगे सबसे पहले, जो कि 105 मिल रहा है। इससे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। अब वर्टिकल सेक्शन की हमें सारी सप्लाई को हमें देखना है चेक करके। तो यहाँ जो सप्लाई लगी हुई है सभी की सप्लाई जो है दोस्तों, सबसे पहले हम वर्टिकल सेक्शन में लगी हुई सभी सप्लाई को हमें देखना है। -13 वोल्ट और +2 वोल्ट दोनों सप्लाई को चेक करना है। तो यहाँ हमारी जो सप्लाई है -13 वोल्ट ये सही है, दोनों साइड माइनस बता रही है और यहाँ प्लस बता रही है दोस्तों। तो इसकी जो सप्लाई है यहाँ सप्लाई से कोई भी फॉल्ट नहीं है। यहाँ जो कैपेसिटर लगी हुई है इस सब कैपेसिटर को हम कनेक्ट करके देखना है। यहाँ 13 वोल्ट की सप्लाई बिल्कुल सही है। अब जो है दोस्तों मेन रीजन यहाँ -13 वोल्ट की जो सप्लाई आई है, यहाँ एक कंडेंसर लगी हुई है और जिसके ज़रिए हमें जो है दोस्तों -13 वोल्ट की सप्लाई के जगह में एक कंडेंसर लगा हुआ रहता है, जो कि 3 नंबर वर्टिकल IC और 6 नंबर वर्टिकल IC से अटैच किया हुआ रहता है। यहाँ देख सकते हैं 6 नंबर पिन पर जो है और यहाँ 3 नंबर पिन पर एक कंडेंसर लगी हुई है। अगर ये सप्लाई दोस्तों दोनों बराबर आ रही है तो यहाँ जो है तो 14 वोल्ट की सप्लाई बननी चाहिए। जब हमारी टीवी ऑन हो जाती है, स्टार्टिंग हो जाती है, तब यहाँ 14 वोल्ट की सप्लाई बननी चाहिए। वो सप्लाई हमें यहाँ थोड़ा वीक नज़र आ रही है। तो चलिए हम ये यहाँ जो कंडेंसर लगी हुई है इस कंडेंसर को सबसे पहले हम रिमूव करके देखते हैं यहाँ कितने वोल्ट की सप्लाई पर कंडेंसर लगी हुई है। तो जब हमारी 3 नंबर और 6 नंबर पिन पर हमारी 14 वोल्ट की सप्लाई आ जाती है तब हमारी टीवी पर जो है रिटेस्ट लाइन की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो सबसे पहले जो ये कंडेंसर लगी हुई है उसे हमें चेंज करके देखना है। ये कंडेंसर जो है दोस्तों फूला हुआ दिखाई नहीं देता है, लेकिन हम फिर भी दोबारा हम इस कंडेंसर को लगा के हम चेक करके देखेंगे हम ऊपर से ही। तो चलिए हम आयरन की सहायता से हम इस कंडेंसर को चेंज कर देते हैं। तो ये कंडेंसर जो है दोस्तों कहीं भी फूला हुआ या फटा हुआ दिखाई नहीं देता है। ये 35 वोल्ट की कंडेंसर लगी हुई है और 100 UF की है। तो हम दूसरा सर्किट बोर्ड से हम सेम ऐसे ही सप्लाई वोल्टेज की कंडेंसर को हम यहाँ से निकालेंगे, यहाँ देख सकते हैं। और इसे जो है दोस्तों हम बाहर से ही हम चेक करके देखेंगे। तो चलिए हम कंडेंसर को निकाल चुके हैं। अब यहाँ जहाँ से हम रिमूव किए हैं दोस्तों सेम उसी जगह हम ऊपर से ही इसे सटा के देखने वाले हैं। अगर इस कंडेंसर की वजह से ही ये प्रॉब्लम आ रही थी तो ये टीवी बिल्कुल सही हो जाएगी। तो हम कंडेंसर को लगा चुके हैं, अब हम टीवी पर लाइन दे चुके हैं। चलिए हम आगे स्क्रीन पर जाके देखते हैं दोस्तों, जो पतली पतली रिटेस्ट लाइन आ रही थी अब वो सही हुआ है या नहीं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो पतली लाइन आ रही थी वो बिल्कुल सही हो चुका है। तो दोस्तों ऐसे पता नहीं चलेगा। चलिए हम फिर से जो ऊपर से हम सटा के रखे हैं कंडेंसर को, उसे हम फिर से दोबारा ओपन करते हैं आयरन से और देखते हैं ये कंडेंसर की वजह से थी या नहीं। तो देख सकते हैं दोस्तों जैसे ही हम कंडेंसर की एक प्रोब को हम हटा चुके हैं और फिर से रिटेस्ट लाइन आ चुकी है। फिर से हम दोबारा कनेक्ट करते हैं, देख सकते हैं जैसे ही कनेक्ट करते हैं दोस्तों ये रिटेस्ट लाइन गायब हो जा रही है। तो दोस्तों टीवी में जो भी फॉल्ट था एक छोटी सी कंडेंसर की वजह से आप सब जान चुके हैं और हम वीडियो पर अच्छी तरह से समझा चुके हैं दोस्तों। अगर ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिएगा और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। Thank you for watching video.